Hello friends, आज हम करेंगे सिक्स्थ क्लास की book A Pact with the Sun का सेवन्थ चैप्टर। सेवन चैप्टर है the wonder called sleep, written by Edward Thomas. Edward Thomas का पूरा नाम है फिलिप EDWARD THOMAS। ये एक ब्रिटिश एसेइस्ट हैं, पोएट हैं और नॉवलिस्ट हैं। जनरली इनको वॉर पोएट के नाम से जाना जाता है। वॉर मतलब युद्ध, और वॉर पोएट के नाम से क्यों जाना जाता है? क्योंकि इनकी कुछ जो पोएम्स हैं उनमें EDWARD THOMAS ने अपने वॉर एक्सपीरियंसेस को शेयर किया है। और इस चैप्टर में EDWARD THOMAS हमें बताते हैं कि स्लीप क्यों ज़रूरी है, नींद हमारे लिए क्यों इसेंशियल है, क्यों नेसेसरी है, हमें नींद की ज़रूरत क्यों है। तो आइए जानते हैं चैप्टर के बारे में कि स्लीप हमारे लिए किस प्रकार से ज़रूरी है। चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें। तो आइए जानते हैं स्लीप के बारे में। हम बहुत जानते हैं कि स्लीप क्या होती है, कि जब हम थक जाते हैं या रात को जो सोना है, जो बिस्तर पर लेट करके आंखें बंद करके लेट जाना है, वह स्लीप है। लेकिन यह हम कुछ कम जानते हैं, हम बहुत कुछ नींद के बारे में नहीं जानते। तो वास्तव में स्लीप क्या है? Sleep a state of rest, एक स्टेट है, एक अवस्था है, एक सिचुएशन है, एक परिस्थिति है। किसकी? रेस्ट की। एन अनकॉन्शियस रेस्ट। अनकॉन्शियस क्या होता है? जब आप सो जाते हो तो आपको पता नहीं चलता, एक किस्म से, एक तरह से आप बेहोशी की अवस्था में होते हो। तो नींद बिल्कुल वही अवस्था है, a state of rest and unconscious rest. Unconscious मतलब अचेत अवस्था, हमें कुछ पता नहीं रहता कि नींद के बाद क्या होता है। नींद के बाद सपने आते हैं, ये अलग बात है। कुछ सपनों को हम भूल जाते हैं, कुछ सपने हमें याद रहते हैं। ऐसा क्यों होता है और सपने क्यों जरूरी हैं, ये भी हम इस चैप्टर में जानेंगे। चलिए पहले जानते हैं कि स्लीप के कुछ बेनिफिट्स हैं, कुछ फायदे हैं। शरीर की हर क्रिया, जो भी एक्टिविटी होती है, उसके हमें कुछ ना कुछ एडवांटेजेस होते हैं, हमें कुछ ना कुछ लाभ होते हैं। और इसमें क्या है? Body recovers from fatigue. Fatigue होती है थकान। जब आप थक जाते हो दिन भर की एक्टिविटीज करके, दिन भर के काम करके, जब आप थक जाते हो तब आपकी बॉडी को क्या चाहिए? आराम चाहिए। और जब आप सो जाते हो तो उससे बॉडी क्या होती है? उस फटीग से, उस थकान से रिकवर करती है। रिकवर करती है मतलब अपने आप में नॉर्मल हो जाती है। तो सोना इसलिए ज़रूरी है, नींद इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये हमें थकान से मुक्ति दिलाती है।
We become alert and active. सुबह जब हम उठते हैं तो बड़े अलर्ट होते हैं, बड़े एक्टिव होते हैं, हमारा माइंड पूरी तरह से काम करता है। लेकिन जब हम थक जाते हैं, बुरी तरह से थकान हमें घेर लेती है, हम और काम करने के योग्य नहीं रहते, तो हमें नींद की ज़रूरत होती है, हमें स्लीप की ज़रूरत होती है। और सो करके फिर से क्या हो जाते हैं, हम अलर्ट हो जाते हैं, फिर से एक्टिव हो जाते हैं। तो नींद क्या करती है, हमें अलर्ट और एक्टिव करती है, चुस्त करती है, हमें फुर्तीला बनाती है। आगे क्या, रेडी फॉर नॉर्मल एक्टिविटीज। हम नॉर्मल एक्टिविटीज़ के लिए, सामान्य जो गतिविधियाँ, सामान्य कार्य हम दिन भर के करते हैं, उनके लिए भी हमें नींद तैयार करती है। क्योंकि जब हम सो जाते हैं तो फिर से अपने नॉर्मल एक्टिविटीज़ को करने के लिए तैयार हो जाते हैं। आइए हम कुछ और जानते हैं, कुछ अधिक जानेंगे स्लीप के बारे में। जब हम सुबह जागते हैं, रात भर सोते हैं, सुबह जागते हैं, तो it is not possible for us to remember everything कि सोने के दौरान हमारे साथ क्या-क्या हुआ, हम ये सारी बातें याद नहीं रख पाते। हाँ, कुछ चीज़ें याद रख पाते हैं, जैसे ड्रीम, हमें सपना आता है तो हम सपने को याद रख लेते हैं, लेकिन उसमें से भी कुछ कुछ सपना याद रहता है, पूरा सपना, पूरा ड्रीम हमें याद नहीं रहता। मतलब क्या है, स्लीप एक तरह की डार्कनेस है, एक तरह की जो है अंधेरा है हमारे जीवन में। जब हम सो जाते हैं तो पूरी तरह से डार्कनेस में खो जाते हैं। जब हम सोते हैं तो सोने के दौरान हमारी बॉडी के साथ क्या-क्या होता है, अब हम उसको डिस्कस करेंगे कि हमारी बॉडी में कुछ चेंजेस आते हैं और वो चेंजेस क्या हैं। आइए देखिए, what happens to body during sleep. आप सो रहे हैं, उस सोने के दौरान आपकी बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आते हैं। देखिए, पहला क्या है, muscles relax more and more. ये हमारी मसल्स हैं जो हम काम करते हैं, हाथ से मैं लिख रहा हूँ, मसल्स काम कर रही हैं, लेकिन ये भी थक जाती हैं। और जब हम सोते हैं तो सोने के दौरान ड्यूरिंग स्लीप हमारी मसल्स को ज़्यादा से ज़्यादा रिलैक्स मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा आराम मिलता है, राहत मिलती है। और हार्ट बीट बिकम्स स्लोअर, और जो हमारी हार्ट बीट है, जो हमारे दिल की धड़कन है, वो कम हो जाती है। नॉर्मल दिल की धड़कन कितनी होती है? जो 15 साल से या 15 साल से ऊपर की उम्र के या 15 साल के व्यक्ति हैं, उनकी हार्ट बीट 60 से 100 पर मिनट, एक मिनट में 60 से 100 के बीच में अगर उनका दिल धड़कता है तो समझ लो वो क्या है, वो नॉर्मल सिचुएशन है, उनका हार्ट बिल्कुल नॉर्मल बीटिंग कर रहा है। तो ये जो हार्ट बीट है ये भी स्लो हो जाती है। किसी की 90 है उसकी कम हो जाएगी, किसी की 70 है उसकी कम हो जाएगी। सोने के दौरान हमारे हार्ट को भी रिलैक्स मिलना जरूरी है और वो क्या हो जाती है, हार्ट बीट कम हो जाती है। उसके बाद है temperature and blood pressure go down. एक तो बीपी, आप देखते हो कि भी बीपी बढ़ जाता है, बीपी कम हो जाता है। और टेम्परेचर, हमारी बॉडी का एक टेम्परेचर है और हमारी बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो क्या है, 98.6 फ़ारेनहाइट। अगर इसको फ़ारेनहाइट में मापते हैं तो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। और अगर हम इसको सेल्सियस में मापते हैं तो ये क्या आता है, 37 डिग्री सेल्सियस। ये एक नॉर्मल टेम्परेचर है, किसका, हमारी बॉडी का। तो ये टेम्परेचर भी डाउन हो जाता है, ये टेम्परेचर भी कुछ कम हो जाता है। और ब्लड प्रेशर जिसको आप बीपी कहते हैं, बीपी नॉर्मल कितना होना चाहिए, 120, 120 हमारा हाई बीपी, जिसको कहते हैं ना ऊपर का उच्च रक्तचाप कितना होना चाहिए, 120, और नीचे का कितना होना चाहिए, 80। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120 ऊपर का और 80 नीचे का है तो वो नॉर्मल माना जाता है। तो ये ब्लड प्रेशर भी हमारा क्या हो जाता है, ये भी कम हो जाता है। किसके दौरान, जब हम सो रहे होते हैं। Ever active brain also slows down. और जो हमारा ब्रेन है जो 24 आवर्स वर्किंग में है, एवर एक्टिव जो हमेशा एक्टिव है, हमेशा काम करता रहता है, ये भी इसकी गति भी थोड़ी कुछ कम हो जाती है, क्योंकि रिलैक्स तो बॉडी के हर पार्ट को चाहिए। तो हमारे ब्रेन की एक्टिविटी, हमारे ब्रेन की जो गति है वो भी थोड़ी सी कम हो जाती है। इसके बाद जब हम जागते हैं, जब हम सो कर के उठ जाते हैं, ये है जो हमारी हार्ट बीट है ये भी नॉर्मल आ जाती है। कितनी आ जाती है, 60 से 100 के बीच में, अगर किसी की नॉर्मल है। हमारा ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल हो जाता है, कितना, 120 से 80 M M H G, millimetre of mercury. M M H G का मतलब क्या है, इसमें इसको मापते हैं ब्लड प्रेशर को, इसका मतलब है मिलीमीटर ऑफ मरकरी। इसमें जो है ब्लड प्रेशर को मापा जाता है। अ, सो करके जब हम उठ जाते हैं तो हमारा ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल हो जाता है और हमारा ब्रेन भी अपनी गति से काम करना शुरू कर देता है। नींद के दौरान एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, वो है ड्रीम। आइए जानते हैं what is a dream.
क्या होता है ड्रीम? ड्रीम सपना। जब हम सोते हैं तब हमें सपने आते हैं। सपने प्रोबेबल भी हो सकते हैं, यानी कि संभावनाओं से रिलेटेड भी हो सकते हैं, हमारी कल्पनाओं से संबंधित भी हो सकते हैं और इनसे संबंधित नहीं भी हो सकते। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि कई बार हमें ऐसा लगता है कि जो हमने सपनों में देखा है वह हमारे साथ हकीकत में हो रहा है, यानी कि ये संभावनाओं से संबंधित भी हो सकते हैं और संभावनाओं से संबंधित नहीं भी हो सकते हैं, रियल भी हो सकते हैं और काल्पनिक भी हो सकते हैं, यानी कि वास्तविक भी हो सकते हैं और अवास्तविक भी, जिनको हम काल्पनिक कहते हैं, जिनकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। सपनों में हम ऐसी चीज़ें देख लेते हैं कि हम उड़ रहे हैं, बिना पंखों के उड़ रहे हैं, बिना एरोप्लेन के उड़ रहे हैं। तो ये सपनों में संभावनाएं इनकी हो सकती हैं, लेकिन कुछ सपने ऐसे आते हैं हमें लगता है कि है हमारे असली जीवन में भी वो चीज़ें हो रही हैं। तो सपना क्या है? An activity that takes place when we are asleep. जब हम सो रहे होते हैं तब हमें सपने आते हैं, और यहाँ तक कि सपने हमारी मदद भी करते हैं। किस प्रकार से मदद करते हैं? सपने हमें डिस्टर्बेंस, हमें नॉइस, आप सो रहे हो, पड़ोस में ढोल बज रहा है, डीजे बज रहा है, सपने आपको उस साउंड से मुक्त करते हैं, क्योंकि आप सपने में हो सकता है कहीं घूम रहे हो तो वो साउंड आपको महसूस नहीं होगी। एक एग्जाम्पल भी दिया है आपकी बुक में कि आपकी क्लॉक, अलार्म क्लॉक आपकी बजती है, आपने अलार्म भरा हुआ है सुबह पाँच बजे का, लेकिन आप सपने ले रहे हैं और आपको अच्छी नींद आ रही है, आपका अलार्म बजता है, तो सपना आपको उसी दिशा में ले जाता है। कैसा फील कराता है आपको कि शायद डोर बेल बजी हो, शायद फ़ोन की घंटी बजी हो, और आप सपने में ही उठ करके दरवाज़ा भी खोल देते हैं और सपने में ही उठ करके उस फ़ोन को रिसीव भी कर लेते हैं। तो ये क्या है? सपना हमारी मदद कर रहा है किसमें? हमारी नींद को बेहतर बनाने में। जबकि बेल किसकी बजी थी? अलार्म क्लॉक की। और आपको महसूस क्या हुआ कि कोई डोर बेल बजी है या फिर टेलीफोन की रिंग बजी है। इस प्रकार से, अ, जो सपने हैं हमें डिस्टर्बेंस से और किसी प्रकार के शोर शराबे से भी मुक्त करते हैं। डॉक्टर्स तो ये कहते हैं कि अगर आप अपने सपने को पूरी तरह से समझ लें तो ये आपकी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स की कुंजी हो सकते हैं। They can be the key to your problems. आपकी जितनी भी समस्याएं हैं उनका समाधान हो सकता है सपने, लेकिन सपने कभी याद ही नहीं रहते, और अगर याद भी रहते हैं तो वो पूरे याद नहीं रहते। कई बार मुझे सपनों में आता है कि मैं उड़ रहा हूँ और सपनों में मैं सोचता हूँ कि जब मैं जागूंगा तो मैं इस प्रकार का प्रयास करूंगा मैं उड़ूं, लेकिन जब मैं जागता हूँ तो मैं वो चीज़ भूल जाता हूँ कि सपने में मैं कैसे मैंने उड़ान भरी थी। तो इस प्रकार से डॉक्टर्स का कहना है कि अगर हम सपनों को पूरी तरह से याद रखें तो हमारी जीवन की काफ़ी सारी डिफ़िकल्टीज हैं, उनका समाधान भी हो सकता है। तो इस प्रकार से स्लीप, जिसमें हमें सपने भी आते हैं, स्लीप के अंदर कितनी पावर है, स्लीप कितनी ताकतवर है, एक वंडर है हमारे लिए, एक अजूबा है हमारे लिए। तभी चैप्टर का नाम क्या है, the wonder called sleep. आपकी बुक में इस चैप्टर के एंड में एक पोएम दी हुई है, आइए देखते हैं वो पोएम क्या है। ये आपकी, ये आपकी बुक है और इस बुक में आपको पोएम लास्ट में दी हुई है। क्या लिखा हुआ है? लाइट्स आउट। आपकी पोएम का नाम है लाइट्स आउट। तो क्या लिखा हुआ है? I have come to the borders of sleep, the unfathomable deep forest where all must lose their way, however straight or winding, soon or late they cannot choose. There is not any book or face of dearest look that I would not turn from now to go into the unknown. I must enter and live alone, I know not how. मतलब एक सपने की बात की गई है इस पोएम में और आपकी बुक के लास्ट में दी हुई है। आप इसको पढ़ सकते हैं, इसको एंजॉय कर सकते हैं। I hope आपको पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं बार-बार आपको कह रहा हूं कि इसे सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स को इसका फ़ायदा हो सके। और रेड बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। आने वाली वीडियोज़ और भी इंटरेस्टिंग होने वाली हैं। Thank you, have a nice time.